Hello friends, welcome to my channel. In this video we are going to discuss top 5 JavaScript project that you can do as a beginner. तो स्टार्ट करने से पहले कुछ पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। जो भी प्रोजेक्ट मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैंने खुद किए हैं और उन सभी के GitHub के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और जो भी प्रोजेक्ट मैं बताने वाला हूँ वो सीक्वेंस वाइज है, जैसे जैसे आप प्रोजेक्ट करते जाएंगे वैसे वैसे आपकी javascript की नॉलेज बूस्ट होती चली जाएगी। और जल्द ही इन सभी प्रोजेक्ट के ट्यूटोरियल्स हमारे चैनल पे अपलोड होने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। आप अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। तो पहला प्रोजेक्ट है सबका फेवरेट javascript डिजिटल क्लॉक। तो आपने कहीं ना कहीं javascript डिजिटल क्लॉक के बारे में पढ़ा ही होगा या फिर किसी ना किसी से सुना ही होगा कि अगर आप javascript के साथ स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप एक डिजिटल क्लॉक बना सकते हैं। लेकिन मैं जो यहाँ पे बात करने वाला हूँ वो नॉर्मल क्लॉक की बात नहीं है। यहाँ पे हमें टाइम जोन के अकॉर्डिंग टाइम शो करवाना है। एक ही पेज पे एटलीस्ट 4 कंट्री का हमें टाइम एक ही बार में शो करवाना है, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक कंसेप्ट के साथ आप कर सकते हैं। तो javascript के साथ जो आपकी friendship है, इस प्रोजेक्ट के साथ आप बहुत ही अच्छे से उसको स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोजेक्ट भी बहुत बेसिक है, drum kit. Drum kit में बेसिकली क्या होगा, 3-4 अलग-अलग ड्रम होंगे और अगर आप उस पर क्लिक करो या होवर करो तो अलग-अलग साउंड प्रोड्यूस होने चाहिए।
तो इस तरह से अलग-अलग बटन्स पे अलग-अलग आवाज़ आपको निकालनी है और इसको हम कीबोर्ड की हेल्प से भी ऑपरेट कर सकते हैं। जैसे मैं डब्लू दबाऊँ और ए दबाऊँ, एस दबाऊँ, तो इस तरह से ये प्रोजेक्ट रहने वाला है।
ये भी बहुत ही बेसिक, अ, प्रोजेक्ट है। दो बेसिक प्रोजेक्ट करने के बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है javascript के साथ वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। जब आप प्रॉब्लम्स के साथ लड़ेंगे और उनका सॉल्यूशन आपको मिलता हुआ दिखाई देगा तो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। लेकिन अगर आप डायरेक्टली बड़े प्रोजेक्ट के साथ शुरू करते हैं और उसके साथ प्रॉब्लम जो आएगी वो भी बड़ी होगी, उसका सॉल्यूशन करने में अगर आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे तो आपको कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाता है। इसलिए इनिशियल लेवल पे अगर आप इन दोनों प्रोजेक्ट के साथ स्टार्ट करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाला है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है आईडी कार्ड जनरेटर। बेसिकली इसमें क्या होगा, आप यूज़र से एक फॉर्म भरवाएंगे, उनकी बेसिक डिटेल्स भरवाएंगे जैसे नाम, roll number, address, father name, और इन सब इन्फॉर्मेशन की हेल्प से आप एक आईडी कार्ड उनको जनरेट करके दे देंगे। इसका एग्जाम्पल आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं।
तो इस फॉर्म में हमें अपनी डिटेल्स भरनी पड़ेगी। तो अभी मैं कुछ भी भर लेता हूँ, father name, date of birth, mail ID. और अगर मैं अभी सबमिट करता हूँ तो यहाँ पे हमें अलर्ट क्या बताया जाएगा, please fill all required fields. अगर मैं अभी गलत कॉन्टैक्ट नंबर लिख दूँ और ये मेरा रोल नंबर है और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ब्रांच, एड्रेस में कुछ भी डाल देता हूँ, तो अगर अभी मैं सबमिट करूँ तो ये क्या बोलेगा कि please enter a valid contact number, ठीक है। तो इस तरह से वैलिडेशन भी बहुत अच्छे से परफॉर्म करनी है आपको भी।
Please insert a photo ID, ठीक है, तो हमें फ़ोटो भी अपलोड करनी पड़ेगी। और अगर अब मैं सबमिट करता हूँ तो ये हमको एक कार्ड जनरेट करके दे देगा। अगर अब आप बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं, क्योंकि ये ऑप्शनल है, ठीक है, तो अगर मैं बिना हैश के डालता हूँ तो ये क्या बताएगा, please enter a valid colour code, है ना। तो वैलिड कलर कोड कब होगा, जब हम यहाँ पे हैश लगाएंगे तब। तो अब ये बैकग्राउंड ब्लैक हो गया। अब हम टेक्स्ट कलर को भी चेंज करने का ऑप्शन दे सकते हैं, ठीक है, तो टेक्स्ट कलर को मुझे वाइट करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से हमने एक आईडी कार्ड को जनरेट किया। तो ये प्रोजेक्ट आपको भी करना है और इस प्रोजेक्ट का भी ट्यूटोरियल आपके सामने जल्द ही आने वाला है।
तो यहाँ से हम मीडिया लेवल मीडिया लेवल के प्रोजेक्ट में एंटर करते हैं। आईडी कार्ड जनरेटर में आपको थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा प्रॉब्लम्स मिलेंगी, कुछ अलग तरह के प्रॉब्लम्स मिलेंगे और उनको सोल्व करने में आपका काफ़ी टाइम जाएगा। लेकिन एक बार आपने उनको सोल्व कर लिया तो आपका कॉन्फिडेंस भी बहुत बूस्ट हो जाएगा और आप नेक्स्ट प्रॉब्लम के लिए भी प्रिपेयर हो जाएंगे। फोर्थ प्रोजेक्ट है quiz app. Quiz ऐप में बेसिकली आपको क्या करना है, जेसन फाइल में क्वेश्चन स्टोर करने हैं, उनके ऑप्शन स्टोर करने हैं, उनके आंसर स्टोर करने हैं। फिर आपको वो डेटा जे एस फाइल में लेना है, एक टाइम पे ओनली वन क्वेश्चन शो करवाना है और यूज़र से उनका आंसर लेना है और उनके रिजल्ट में स्टोर करते जाना है। एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद two minutes, five minute, ten minute अपने अकॉर्डिंग आप चूज़ करिएगा। उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद यूज़र का जो रिजल्ट है वो आपको शो करवाना है और अगर यूज़र पहले ही क्विट कर देता है तो उस कंडीशन में भी आपको उसका रिजल्ट शो करवाना है। लास्ट प्रोजेक्ट है Simon game. ये थोड़ा हाई लेवल का प्रोजेक्ट है और इसका जो लॉजिक है बहुत ही तगड़ा है। तो अगर आप इस प्रोजेक्ट को कर लेते हैं तो आपकी जो लॉजिक बिल्डिंग है बहुत ही शानदार होने वाली है। इसमें भी आपको javascript के कोर कंसेप्ट ही यूज़ करने हैं, लेकिन जो लॉजिक बिल्डिंग है वो बहुत ही तगड़ी है। अगर आप इस प्रोजेक्ट को कर लेते हो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल हाई लेवल पर जाने वाला है। तो बेसिकली इस गेम में क्या होगा कि सिस्टम आपको पैटर्न प्रोवाइड करवाएगा और उस पैटर्न को आपको मैच करते रहना है। फॉर एग्जाम्पल, पहली बार में सिस्टम ने रेड पे क्लिक किया तो आपको रेड पे क्लिक करना है। फिर दूसरी बार ने बार में फिर दूसरी बार में सिस्टम ने ब्लू पे क्लिक किया तो आपको पहले रेड पे क्लिक करना है, फिर ब्लू पे क्लिक करना है। फिर तीसरी बार में वापस सिस्टम ने रेड पे क्लिक किया तो आपको पहले रेड पे करना है, फिर ब्लू पे करना है, फिर रेड पे करना है। और इसी तरह से पैटर्न बढ़ता चला जाएगा। अगर आपने गलत पैटर्न पे क्लिक करा तो वो गेम वहीं पे रुक जाएगा और आपका जो स्कोर है वो बता दिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए स्क्रीन पे आप इस प्रोजेक्ट का डेमो देख सकते हैं।
ये है Simon game. Simon game में क्या होगा, आपको कोई भी एक कीज दबानी है इसको स्टार्ट करने के लिए। तो अब ये सिस्टम ने एक हमको पैटर्न प्रोवाइड किया, तो अभी हमको पता है येलो। अब सिस्टम वापस दूसरा पैटर्न प्रोवाइड करेगा, तो हमको पहले वाला भी याद रखना है, फर्स्ट फिर second, first second third, first second third fourth, first second third fourth five, first गलत, तो गलत होने पे इस तरह से गेम ओवर हो जाएगा, ठीक है।
तो एट लास्ट मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि इन सभी प्रोजेक्ट के ट्यूटोरियल्स हमारे चैनल पर जल्द ही अपलोड होने वाले हैं और ये कोई नॉर्मल ट्यूटोरियल की तरह नहीं होगा कि मैं आया, मैंने अपने मुझे जो करना था मैंने किया, आपको समझा और चला गया। नहीं, इस प्रोजेक्ट को करते वक्त मैं जिस प्रोसेस से गुजरा था एज अ बिगनर, उसी प्रोसेस के थ्रू मैं आपको ले जाना चाहता हूँ। मुझे क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, मैंने किस तरह से उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन किया, तो वो जो प्रोसेस है जब आप गुजरेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि हाँ किस तरह से प्रोजेक्ट को किया जा सकता है। अगर मैं आपको एक प्रोजेक्ट बता दूं पूरे अच्छे से कि हाँ ये कर दो, ये कर दो, ये कर दो, तो आप भले ही वो प्रोजेक्ट कर लेंगे लेकिन आगे के प्रोजेक्ट आप नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए आपके कॉन्फिडेंस बूस्टिंग के लिए सारे ट्यूटोरियल्स इस तरह से बनाए जाएंगे कि एक बिगनर लेवल पे आप कैसे क्वेश्चन के साथ, प्रॉब्लम्स के साथ भिड़ते हैं, ठीक है। तो I hope पांचों प्रोजेक्ट आपको अच्छे लगे होंगे और आपको इनको करने की इच्छा होगी। तो हम आपका कमेंट ज़रूर जानना चाहेंगे कि आप क्या सोचते हैं इन प्रोजेक्ट्स के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बने रहिए हमारे साथ।